नमस्कार दोस्तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे गुरु ग्यान अर्वेदा चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे गुणल फूल यानी अडवल फूल के फाइदे के बारे में दोस्तों अडवल फुल का ज्यादा तर्यूज पुजा पाट के कारियों में किया जाता है इस फुल को अर्वेद के किताबों में कौशदिय की स्रियनी में रखा गया है यह फुल कई रंगों में देखने को मिलता है जैसे लाल सफेद गुलाबी इत्यादी तो दोस्तो आईए जानते हैं गुड़ाल फूल यानि अणवल फूल के फाइदे के बारे दोस्तो जानने से पहले आप सभी से एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और बगल में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक नए नए जनकारी आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचती रहे दोस्तो गुढहल फूल यानि अनवल फूल अनेक बीमारियों के लिए बहुत ही काम की अवशदी इसके लिए गुड़ल के पतियों का चाय बनाकर पीने से माशिक धर्म की समझ्याओं में तुरंत रहात मिलता है इसके अलावा गुणहुल का पुल चेहरे से कील मुहासे को दूर करके चेहरे पर निखार लाने में बहुत ही मदद करता है इसके लिए इसकी पतियों को पीश कर थोड़ी सी सहथ मिलाकर चेहरे पर लगाने से एसकीन से होने वाली सभी समझ्याओं बिल्कुल दूर हो जाती है और चेहरे की खुबसूरती हमेशा बनी रहती है गुणहल का फूल बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद है इसके लिए इसकी पतियों को पीश कर बालों पर लगाने से बालों में होने वाली समझ्याओं दूर हो जाती है और बाल घने और चमकदार दिखाई देने लगते हैं इसके अलावा गुनहल का फूल टीबी वव फेंपडे रोगियों के लिए एक बरदान है इसके लिए गुनहल के पत्यों को पानी में उबालकर रो जाना उस पानी को सुबव पीने से टीबी वव फेंपडे रोग बिल्कुल दूर हो जाते हैं इसके साथ साथ गुनहल के फूल सूज अंदात खाज खुजली में राम बान की तरह काम करता है इसके लिए इसकी पतियों को पीश कर सूज अंदात खाज खुजली वाले एस्थान पर लगाने से इन सभी समस्याओं से तुरंत रहत मिलता है। इसके साथ गुनहल का फूल केरनी से होने वाली समस्याओं को दूर करने में बहुत ही लबदायक है इसके लिए इसकी पतियों का चाय बना कर पीने से केरनी से होने वाली सारी समस्याओं दूर हो जाती है। गुणहल का फूल खून की कमी को दूर करने में राम बान की तरह काम करता है इसके लिए इसके फूलों को सुखा कर पाउडर बना ले और रोजाना इस पाउडर को दूर में मिला कर पीने से खून में तुरंत बढ़ोतरी होती है और शरीर बिल्कुल ही सुष्थ रहता है तो